असलाम अलेकुम वेलकम टू मैडिक्स प्रेप पॉइंट चैनल को सब्सक्राइब करें और मजीद इन्फोर्मिशन गेजे 03265590305 पे रापता करें आज हमारा टॉपिक है नुकलियर फिजिक्स पार्ट वन इसकी शोर्ट टिक्स हम देखते हैं अब देखें अब नुकलियर फिजिक्स क्या होता है कि इसमें कोई नहीं होते हैं अब एक चीज़ है वन इम्यू किसके बराबर होता है वन इम्यू को वैल्यू का वैल्यू क्या है 1.606 मुलियर 10-27 केजी अब कुछ टर्म है जिस तर आटामिक नंबर इसको जी से रिप्रेजेंट करते हैं और इसको चा CEP के जरीए आप जाद रखें, CEP, चार नंबर, और और मास नंबर को नुक्लियोन नंबर भी का जाता है, क्योंकि यह सम उफ और प्रोटोन प्लस नूट्रोन है. इसको अब देखें, A के जरी रिप्रेजेंट करते हैं, इसे हम N की वैली भी ले सकते हैं, और Z की वैली भी यहां से निकाल सकते हैं जो according to our question तो एकसे के element है जिसमें atomic number हम नीचे लिखते हैं और mass number उसका उपर represent करती है अब कुछ term है जिस तरह isotopes है isotopes के बारे में बात करें तो isotopes आदो वीचे हैं same atomic number the atomic number same है but different mass number a and n different होता है इनका अब जिस तरह देखें protein, dutium, in atomic number same है लेकिन mass number different है और neutral number भी different है आईसो बार्ज अब इसको किस तरह याद रखें देखें यहां पर ही आ रहा है यह मतलब atomic mass यहां पर याद रखें कि जिसमें atomic mass same हो हो यह mass number same ही होता है वह आईसो बार्ज क्यालाते हैं असला carbon six fourteen nitrogen seven fourteen oxygen eight fourteen यह इसमें आप देख रहे हैं कि उनका mass number same है आईसो टॉंस यहां पर n आ रहा है यहां पर नॉट्रोन है यहां पर नॉट्रोन है यहां नॉट्रोन से होगे यह इसमें atomic number decrease by two but mass number decrease by four और इसमें helium nuclei produce होते हैं जिस तरह एक example है example से हम देखते हैं कि क्या हो रहा है यह एक example है radon radium से radon जब बना radium eighty two twenty six is equal to radon eighty six two twenty two इसे radon बना plus cdm two four यह वाल एक example है इसमें atomic number two जबके mass number four कम हुआ अब इसमें क्या है कि neutron two proton neutron proton ratio जो होती है increase होती है क्योंके neutron यहां पर जो हैं वो बाढ़ रहे होते हैं यह कम हो बेटाρलीके होते है इस वजह से यह ratio increase हो जाती है जबạt करेंगे ratio कम कम हो जाती है अभ बीटाडीके बीटाडीके दो पॉस्टीअ यदॉचि बीटा डीके और एक नैकृटीव वीटाडीके वे क्या होता इंक्रीस होगी रेशयो अब पोज्टिव डिपर डिके में बंते हैं इसमें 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 येवाली पी release अनिडोंर, कम हो जाएगी अब घ्राइब की बात करें काम anos ट्राइब करें कि उतती है के इसमें कोई employees इमिट करता है इसमें अटामिक नमर मैस नमबर सेम रहते हैं और जो भी हमने डिकेज देखे इसमें तमाम कौनटीज अनर्जी चार्ज मास कंसर्फ रहती हैं किसी भी नूकलियर प्रोसेस के अंदर अब बात करें रैडियो अक्टिविटी इसमें अलफा एमिशन जाता है हम स्कुरिण में और नेचैन इक्टिव अक्टिविटी हैं यूक डिसकोडर की स्कॉर की 1896 में अर्टिफ्ष्र एडियो आट्विटी चूलिट ने ये वी कंट्रोड बाए फीजिकल प्रोसेस टंपरीचर और प्रैसर के जरें और कैमिकल प्रोसेस यह निकलियर कं हमना है और ना तो इसको physical quantity को भी रोक सकती है और नहीं chemical quantity अब आते हैं हमारी topic important पे half life, half life किया इसको short tricks के बारे में बात करें अब यह number of decay is equal to minus lambda n delta d delta n over delta d is equal minus lambda into and अगर आपके पास यह वाली चीज़ नहीं आप यह वाली values find out कर सकते हैं lambda यह delta n over delta t क्या है यह activity है इसको हम कहते हैं activity और जो लैम्डा है lambda क्या disintegration per second यह disintegration per second है और यह लैम्डा की value एक और है 0.693 over half life lambda में इसमें लैम्डा और half life का relation inverse ती अगर एक बढ़ेगी तो दूसरी काम हो जाएगी अब उसके short-trick formulas हैं अगर number of undecade items अगर हमने find out करने हैं उसको short-trick formula and is equal to n not 2 into n number of half lives है इस तरह हम निकालेंगा अगर number of undecade items दी हो after time t time भी बताया हो तो उसके लिए short-trick formula के and is equal to n not 2 base 2 है उसकी power 2 t by half life यह इसका formula है यह base है और उसकी power यह है एक्टिविटी अगर हमने निकालनी हो of n half lives की तो is good to n not 2 into n यह undecade items के लिए है अब number of decade items निकालने हैं तो किससे हैं निकालेंगे 2 into n minus 1 over 2 into n इससे number of decayed items हम निकाल सकते हैं where n is the number of half lives n है तो half lives है दी है हमने अगर एक और formula हमने half life निकालनी हो जब time t दिया हो तो half life is equal to t by n जहां पे n number of half lives है ती time है यतने time है वो decay हो गया और जो graph बनता है decay graph वो exponential बनता है मतलब इस तरह graph एक बनता है आप सब पूछा जाए कि इसका graph किस तरह होता है exponential graph बनता है मतलब यह वाली value जिस तरह है यह 1 by 2 यह undecade atoms है और यह with respect to time यह यह important है आप इससे याद रख सकते के number of half life is undecade atoms और decayed atoms अब यहाँ पर अगर half life 0 हो तो number of one कोई decay नहीं होगा 100% undecade atoms और decayed atoms 0 होंगे जब half life 1 होगी तो 50-50% हो जाएगा 50% decayed 50% undecade of 50% decayed atoms हो जाएगे अब जब पर half life 2 होगी इसका formula भी आप पूछे उससे जरी निकाल लें या आप इसके जरी ज़री याद रख लें 25% undecade atoms जो decayed ज़्यादा होएगे ना decayed 75% हो जाएगे अब 3 by 4 इससे आप जाद रखें कि 1 by 4 अगर undecade हो तो 3 by 4 यह नीचे पेंसे percentage form है और 7 by 8 इस तरह हम देखने हैं साथ मेंसे एक माने से साथ by 8 यह decayed atoms आ जाजाएगे 87.5% अब जब half life infinite times हो जाए तो फिर undecade atoms 0% or decayed atoms 100% हो जाते हैं अब मीन लाइफ की बात करें मीन लाइफ जिसमें 2 by 3rd atoms खतम हो जाते हैं मीन लाइफ हाफ लाइफ से ज्यादा होती है और यह reciprocal of decay constant reciprocal तो half life is equal to 0.693 यह लैमडा तो 0.693 multiply by half life के inverse है तो 70% half life is equal to 70% of the mean life हो गया तो इसके लावा एक और जबके mean life is about 44% of the half life अगर दो material हो उनकी half life और mean life same हो तो जिस material की डिके को activity ज्यादा होगी जिसकी mean life ज्यादा होगी वो ज्यादा fast मतलब के mean life जो है वो half life से ज्यादा है आज हमने half life topic कवर किया और इसके लावा मुखलिफ terms